सिंटेक्स प्लास्टिक आज इस शेर के बारे में आपके साथ चर्जा गलना चाहूँगा उससे पहले आप सभी का स्वगत है आपी के इस यूट्यूब चेनल पर यह जो सिंटेक्स प्लास्टिक कंपनी है स्मॉल केप कंपनी है 85 करोड रुपीस का इनका मार्केट के पे आप देख पा रहे होंगे और इनकी जो इस कंपनी की ओपनी हुई थी आज 15 माई 2020 को एक रुपे तीस पेसे पे थी प्रीवियस क्लोजिंग भी एक रुपे तीस पेसे पे थी और जो आज का लो गय था एक रुपे 25 पेस पेसे का गयाधा और आपके साथ पूरी ग्राफ के साथ इसके साथ चर्चा करूँगा मैं आपको पूरा दिखाऊँगा इसका शेयर ओल्डिंग पेटरं भी बताऊँगा हमें आपको कैसे कैसे कितना किसकिस न Imma invest कर रहा है और मैं आपको एक ही बात के ना चाहूँगा कि आपको से पहले एक आपना शेरहर होंसे हम सबसे पहले हिंगे तो प्रमोटर को आप देख पारे होंगे गुनिस का इसके अंदर बताया जा रहा है 30% 33% 33.74% 33.74% ये तो constraint चल रहा है थोड़ा सा कम हुआ था अभी के टाइम पे और इनकी जो प्लेज है जो गिरवे रखे हुए है इनके वो है 67% तो इस चीज पे आप गूर करिएगा क्योंकि बहुत जादा है ये बहुत जादा है इनके पास और इससे एक कमपनी का साइड इपेक्ट आता है और हाला कि ये एक पैनिस्टोक है तो ये चीजे हैं इसके साथ प्लेज वाली जबी ये पैनिस्टोक है और FII जो फोरें इंवेस्टर है उन्होंने इसके अंदर 12% का इन्वेस्ट कर रखा है आप देख पा रहे होंगे इसके अंदर और टोटल डियाई आई इसके 13.19 और इसी के साथ आप यहाँ पर पैटन देख लीजे शेर होल्डर का पैटन क्या क्या जा रहा है इसक्रीन पर आ रहा है equity अंदर इन्वेस्ट नहीं कर रहा mutual fund का भी कोई invest नहीं है हला कि पहले था mutual fund का invest भाकि उन्होंने अपकोIN больш नहीं कर रहा टोटल डियाई इस 12.87% और अदर्स का आपको दिख पा रहा होगा अब इसी के साथ मैं आपके साथ एक चीज़ पर चर्चा करना चाहूँगा जो है इसका चार्ट हम यहाँ पर आ गए हैं चार्ट पर तो यहाँ पर मैं आपका six months का चार्ट लगाना चाहूँगा और हम चार्ट को देखेंगे Japanese स्केंडलिस्टिक के साथ अब कई सारे मेरे जो नए इन्वैस्टर हैं या बहुत सारे लोग हैं जो मेरे चैनल को देख रहे हुंगे उनको पता नहीं होगा कैंडलिस्टिक क्या है और बाकी लोग को तो पता हिए आप तो पुरानी खिलाडी एं तो अगर आपको ये पूरा पता करना है कि Japanese Candlestick क्या होती है Fundamental Analyze क्या होता है Technical Analyze क्या होता है तो मैं उसके उपर भी पूरी एक वीडियो बना दूँआ आप नीचे कॉमेंट कर दीजेगा तो मैं आपको 6 months का इसका Japanese Candlestick के सार चार्ट दिखाना चाहूँआ आपके यहाँ पर आ जाएगा तो यह जो चार्ट है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ सबसे पहले 19 November 2019 तो उस दिन इसकी opening होई थी यह देख पारे होंगे आप 1 रुपे 15 पैसे पर High गया था 1 रुपे 25 पैसे का समझने में यह है 6 January 2020 1 रुपे 35 पैसे opening होई थी High गया था 1 रुपे 35 पैसे का ही Low था 1 रुपे 25 पैसे का और closing होँआ था 1.3 ले इससे के साथ मैं आपको एक चीज और दिखाना चाहूँगा इसकी आप यहाँ पर देखिए 7 February 2020 open हुआ था 1 रुपे 5 पैसे पैसे हाई भी गया था 1 रुपे 5 पैसे का और low था 0.95 का अब हम आ जाते हैं दूसरी तरफ 13 March 2020 open 0.6 high 0.65 low 0.55 closing भी 0.55 का इसी के साथ आप देख पा रहे होंगे आप यहाँ पर देख लीजिए मैं आपको यह दूसरा भी दिखा देता हूँ zoom कर देता हूँ इसको आप देख पा रहे होंगे यह देख लीजिए तो यह एक penny store होग है और इसमें invest करने से पहले आप अपने जो भी investor है उनसे suggestion ले लीजिए financially advisor से आप suggestion ले लीजिए क्योंकि एक penny store होग है तो इसमें मैं आपको कुँआ नहीं कि आप invest करिए इतना ज़ादा आपका portfolio का amount अगर आप कुछ 3-4% invest करना चाहे तो इसमें काफी अच्छा आपको return मिल जाएगा आने वाले कई सालों में और कई चीजें होती है जैसे मैं आपको बताना चाहूँगा कि Titan भी एक टाइम पर पैनी स्टोक ही था तो हर पैनी स्टोक टाइटन नहीं बनता तागि टाइटन भी एक टाइम पर पैनी स्टोक था तो आपका सेलेक्शन अच्छा होना चाहिए कंपनी का तो आप अच्छा खासा profit earn कर सकते हैं इसके साथ और इसी के साथ मिलते हैं आपसे दूसरी वीडियो